दोस्तों, हमारे शरीर में Uric Acid प्यूरिन के टूटने से बनता है। यह ब्लड से बहता हुआ किडनी तक पहुंचता है। वैसे तो Uric Acid यूरिन के थ्रू शरीर से बाहर निकल जाता है, लेकिन कभी-कभी यह शरीर में ही रह जाता है और इसकी मात्रा बढ़ने लगती है। आज के समय में 30 साल के उम्र के बाद अक्सर लोगों को गठिया और jodon me dard व सूजन की शिकायत होने लगती है और गलत खान पान से यह तकलीफ और भी बढ़ सकती है। शरीर में Uric Acid बढ़ने पर पैर और हाथों की उंगलियों, अंगूठों के जोड़ों या फिर एड़ियों में हल्के हल्के चुभन जैसा दर्द का एहसास होता है। अगर आपको इस तरह का दर्द होता हो तो सबसे पहले आप Uric Acid का जांच करवा लें और अगर आपको रिपोर्ट में Uric Acid बढ़ा हुआ निकलता हो तो बताए गए रेमेडी का इस्तेमाल कीजिए। मैं आपको यहाँ पर कुछ रेमेडी बता रहा हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप नेचुरली Uric Acid को कंट्रोल कर सकते हो, आप शरीर से बढ़े हुए Uric Acid को बाहर कर सकते हो। तो सबसे पहला चीज है जिसे आपको डाइट में शामिल करना है वह है अजवाइन। दोस्तों, अजवाइन खाने से Uric Acid कम होता है। आप क्या करें, 50 ग्राम अजवाइन ले लें और 50 ग्राम सौंफ ले लें। आप अजवाइन को हल्का सा तवे पर भून लीजिएगा और सौंफ के साथ मिलाकर किसी एयर टाइट डब्बे में रख लें और रोजाना खाने के बाद एक चम्मच थोड़े से मिश्री के साथ चबा चबा कर खा लें। इससे आपको जबरदस्त फायदा मिलेगा। इसके अलावा विटामिन सी से भरपूर फलों का सेवन कीजिए, यह आपके Uric Acid को फ्लश आउट कर देगा। आप रोजाना मौसम्बी का जूस, संतरे का जूस या फिर नींबू पानी भी पीकर विटामिन सी ले सकते हैं। इसके अलावा एक रेमेडी बताता हूं जिसका इस्तेमाल आपको लगातार करना है। आपको करना क्या है, एक मीडियम आकार का कच्चा पपीता लीजिए और उसे बीच में से काटकर बीजों को अलग कर लीजिए और पपीता के छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए। पपीते को 2 लीटर पानी में लगभग 7 से 8 मिनट तक मीडियम आंच में पका लीजिए, उबाल लीजिए। फिर उबालने के बाद पानी को ठंडा करके छान लें। फिर दिन में 2 से 3 बार पिएं। ऐसा हफ्ते में 2 दिन करें, इससे Uric Acid कम होता है। इसके अलावा हरा dhaniya खाइए। हरा dhaniya एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और एक तरह से डायरेटिक की तरह काम करता है। आप हरा dhaniya की चटनी का सेवन रोजाना कीजिए, इससे गठिया और अर्थराइटिस में भी आराम मिलेगा और साथ साथ आपका पूरा शरीर डिटॉक्स हो जाएगा। Uric Acid dhaniya के इस्तेमाल से कंट्रोल में आ जाएगा। अगली चीज दोस्तों, एप्पल साइडर विनेगर यानी कि सेब का सिरका। पानी के साथ मिलाकर सेब का सिरका लेने से बहुत फायदा करेगा। रोजाना 2 चम्मच सिरका एक गिलास हल्के गर्म पानी के साथ सुबह सुबह ले सकते हैं। अगर आपका शरीर एसिडिक है, एसिड ज्यादा बनता हो तो यहाँ पर आपको एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल नहीं करना है। इसके अलावा शरीर को हाइड्रेट रखकर आप Uric Acid के स्तर को कम कर सकते हैं। शरीर में पानी का उचित मात्रा सिस्टम से Uric Acid को बाहर निकालने के लिए जरूरी होता है। पानी की पर्याप्त मात्रा से शरीर में मौजूद Uric Acid यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाता है, इसलिए शरीर में पानी की कमी बिल्कुल ना होने दें। इसके अलावा रात को सोते समय दूध या दाल का सेवन भी नहीं करना चाहिए। अगर फिर भी दाल खाने का मन करता हो तो छिलके वाली दाल खाएं।
दही, ज़्यादा चावल, अचार, दाल, पालक, fast food, cold drinks, packaged food, अंडा, मांस, मछली, शराब और धूम्रपान से दूर रहना चाहिए। ये सब चीजें Uric Acid की समस्या को बढ़ाती है। और सबसे खास बात, खाना खाते समय आपको पानी नहीं पीना है। खाना खाने के कम से कम एक घंटे के बाद ही पानी पिएं। अगर खाना खाते वक्त प्यास लगे या फिर गले में खाना अटक रहा हो तो एक या फिर दो घूंट पानी पी सकते हैं। दोस्तों, बहुत से लोग घरेलू उपायों द्वारा और परहेज करके Uric Acid का इलाज किए हैं। आप भी चाहते हो Uric Acid का इलाज नेचुरल तरीके से करना तो आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा, परहेज करना होगा और बताए गए रेमेडी का इस्तेमाल करना होगा। यकीन मानिए, पंद्रह दिनों तक बताए गए रेमेडी को फॉलो कीजिए, उसके बाद अपना Uric Acid जांच करवाइए, आपको फर्क नजर आएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।